हेलो गुड मॉर्निंग, मैं pawan rao। इस यूट्यूब चैनल पर आप लोगों को मैथ्स विद pawan rao में आज आपको एक छोटा सा पॉइंट, आपको एक छोटा सा क्वेश्चन हम लोग सोल्व करने की कोशिश करते हैं। शेडेड पार्ट वाले क्वेश्चंस आते हैं, छायांकित भाग वाले क्वेश्चंस आते हैं, उनको हम लोग दोनों को सोल्व करेंगे। उन, उन पॉइंट्स को हम लोग सोल्व कैसे करते हैं ये चीज़ आज सीखने की कोशिश करेंगे। एक यूट्यूब चैनल की मैंने आपके लिए शुरुआत की है जिसमें आपका फुल बेसिक सही तरीके से क्लियर हो। अभी आपके पास ये छोटे-छोटे वीडियोज़ आ रहे हैं जो हो सकता है पाँच मिनट, सात मिनट, दस मिनट, लेकिन पच्चीस तारीख से आपके पास कंप्लीट वीडियोज़ कंप्लीट बेसिक के साथ आने शुरू होंगे, तो आप लोग इस यूट्यूब चैनल के साथ बने रह सकते हैं। कैसे देखिए, कैसे कर पाएंगे, एक क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ। ए बी अपने पास एक सेमी सर्किल, व्यास का एक सेमी सर्किल है, ये इस प्रकार से कहा है, ए बी सेमी सर्किल अपने पास, हमें पढ़ना कैसे है वो मैं बता रहा हूँ। इस पर कोई पॉइंट है, ये यहाँ पर मान लीजिए बी, ये अपने पास ए बी सेमी सर्कल का अपने पास व्यास का कोई सेमी सर्कल है, इस पर दो सेमी सर्कल और बना दिए गए, जहां पर अपने पास ये वाला इस शेडेड पार्ट का एरिया हमें फाइंड आउट करना है, इस शेडेड पार्ट का एरिया हमें फाइंड आउट करना है। ये यहां से यहां तक अपने पास बी डी, ये पॉइंट अपने पास सी है, ध्यान रखना दो जगह बी हो गया, ये पॉइंट अपने पास सी है। क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसमें हमें गिवन जो है वो लिखा हुआ है कि अगर बीसी का मान यहाँ पर बीसी इक्वल्स टू सिक्स दिया हुआ है एंड और जो गिवन हम लोगों को BD equals to six root three दिया हुआ है, then find the area of shaded region. ये जो शेडेड रीजन दिखाया गया है उसका एरिया आप लोगों को फाइंड आउट करना है, जिसके ऑप्शन मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूं ट्वेल्व पाई, बी ऑप्शन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है nine pi, C option twenty seven pi और डी ऑप्शन एक और दिया हुआ है हम लोगों को ट्वेंटी एट पाई। इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे सोल्व करोगे, देखो आप लोग जब भी क्लास में कहीं पर भी आप लोग पढ़ रहे हैं, ध्यान रखना आपके अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, क्वेश्चंस कैसा भी आ जाए ऐसा से नए क्वेश्चंस बनाएगा, पढ़े हुए क्वेश्चंस भी आएंगे लेकिन नए क्वेश्चन भी आजकल बनाने शुरू किए हैं एसएससी ने, तो आप लोगों के अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ध्यान देना इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करें। अब ये जो कोण यहाँ पर होगा ये अपने पास सिक्स रूट थ्री दिया हुआ है, नीचे वाला ये अपने पास छः दिया हुआ है, ये वाला जो कोण होगा ये अपने पास होगा नब्बे डिग्री।
क्वेश्चन था ए सी व्यास का एक सेमी सर्कल है, ए बी सेमी सर्कल एक और बना दिया, बी सी सेमी सर्कल एक और बना दिया, ये दोनों गिवन है। Area of the shaded part, अपने पास ये कोण यहाँ पर जो होगा ये अपने पास होगा 90 डिग्री। अब इस क्वेश्चन को आप लोग कई तरीके से कर सकते हो। मैं एक बार इधर लिख देता हूँ, बी सी बराबर दिया हुआ है सिक्स और बी डी बराबर दिया हुआ है सिक्स रूट थ्री। और इस क्वेश्चन को अगर आप लोग समझते हो तो आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। इस क्वेश्चन को अगर आप लोग समझते हो, इसको मैं दो या तीन तरीके से अलग-अलग तरीके से करके सिखाता हूं कि कैसे कर पाएंगे हम लोग। देखिए यहां से पहला जो कुछ लोग करते हैं, आप लोग ऐसे कर सकते हो, इसको इससे मिला दो, इससे इससे मिला दो, और ये कोण भी होगा नब्बे डिग्री। ये इधर वाला ट्रायंगल और इधर वाला ट्रायंगल दोनों सिमिलर हो जाएंगे, और सिमिलरिटी लगाकर ये साइड और ये तो दी हुई है, आप लोग ये साइड निकाल सकते हो। पहला आपके पास पहला तरीका। अब आप लोग एक चीज़ ध्यान रखना, जहां पर भी आप लोग बैठे हैं, जो भी स्टूडेंट क्लास में मुझसे क्वेश्चंस पूछते हैं वो मैं यहां पर क्लियर करवाते चलूँगा। मुझे ऐसा लगेगा कि आप लोग के दिमाग में भी ये कंफ्यूजन हो सकता है, तो जो स्टूडेंट क्लास में मुझसे क्वेश्चंस पूछते हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा इस चैनल पर, आपके खुद के भी दिमाग में क्वेश्चंस बनने चाहिए। जब तक क्यों बनना शुरू नहीं होगा ना, तब तक आपको ज्योमेट्री समझ में नहीं आएगी। मैं थोड़ा सा स्लो पढ़ाऊंगा, थोड़ा सा हमेशा स्लो पढ़ाता हूँ, तो उसके आप लोग टेंशन मत करना। इधर ध्यान दीजिए, पहला पढ़ना चाहिए कि ये कोण नब्बे डिग्री क्यों। दूसरा, जैसे ही मैंने लिखा है नब्बे डिग्री होगा, आपके दिमाग में आना चाहिए नब्बे डिग्री क्यों। ऐसे क्वेश्चंस अगर आपके दिमाग में बनना शुरू हुए तो ये मान लेना आप लोग अच्छे से समझ पाओगे, और ये क्वेश्चंस अगर आपके दिमाग में नहीं बन रहे हैं तो फिर क्वेश्चन आप लोग नहीं कर पाओगे। सिमिलरिटी में दोनों सिमिलर कैसे हुए, ये कोण नब्बे है, ये यहाँ पर एल्टीट्यूड डाल दिया तो दोनों सिमिलर कैसे हुए, वो तो बस जब सिमिलरिटी डिटेल से पढ़ाऊंगा उस टाइम समझ ही जाओगे आप लोग। ध्यान रखना है नब्बे डिग्री इसलिए क्योंकि अपने पास ये टेंजेंट होगी, दोनों सर्किल जहां मिल रहे हैं टेंजेंट होगी, और टेंजेंट अगर ये है तो टेंजेंट रेडियस व टेंजेंट के बीच बना कोण नब्बे डिग्री। ये स्ट्रेट लाइन थी, इधर नब्बे हुआ तो इधर भी अपने पास नब्बे हो गया, और ये अपने पास नाइन्टी इस प्रकार से है। और ध्यान रखना डायमीटर द्वारा सरकमफ्रेंस पर बना एंगल राइट एंगल होता है। क्यों होता है वो जब मैं बेसिक पढ़ाऊंगा उस टाइम इस वीडियोस जैसे मैं डालना शुरू करूंगा सारा कंप्लीट हर क्यों बताऊंगा, तो उसमें आप लोग जुड़ सकते हैं। पहला तरीका जो बेसिक कुछ लोग करेंगे, मुझे बताइए शेडेड पार्ट का एरिया निकालने का तरीका तो आपके क्वेश्चन वैसे आसान है, शेडेड पार्ट का एरिया निकालने का तरीका आपको पता है, बड़े वाले सर्कल के एरिया में से इन दोनों सर्कल का एरिया माइनस कर देना, बड़े वाले सर्कल के एरिया में से और सर्कल का एरिया बड़े वाले सेमी सर्कल के एरिया में से इन दो सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर दो। लेकिन सेमी सर्कल का एरिया निकालने के लिए रेडियस चाहिए, और रेडियस निकालने का जो तरीका होता है अपने पास वो यहां से यहां तक अपने पास सिमिलरिटी से आ जाएगा, पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, और ये सारे तरीके सारे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में अगर होंगे तो कोई ना कोई कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में जब भी क्वेश्चन आएगा वो आपका दिमाग उसमें लगा लेगा, तो आपको हर टाइप से क्वेश्चन समझना है। राइट एंगल ट्रायंगल में आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता भी होगा या पता होना चाहिए ऐसा क्यों होता है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इन वीडियोस में जो आगे बेसिक्स में आपके आने शुरू होंगे। ध्यान रखना यहां से एल्टीट्यूड अगर डाल दिया जाए तो बी डी स्क्वायर बराबर होता है A D into C D.
राइट एंगल ट्रायंगल में एक तो तरीका ये है ही सिमिलरिटी लगा लेना, दूसरा तरीका मैं समझा रहा हूं कि आप लोग कभी भी क्वेश्चन आए राइट एंगल ट्रायंगल में एल्टीट्यूड डाल दिया जाए तो बी डी स्क्वायर बराबर A D into C D क्यों होता है, थोड़ा सा लेंदी, इसके रिलेटेड चार फॉर्मूले होते हैं, उन पर बेस्ड एक क्वेश्चन एसएससी हमेशा पूछता है, तो आप लोग ये चीज़ ध्यान रखना। तो यहाँ पर अपने पास बी डी स्क्वायर का मान दिया हुआ है सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो छत्तीस गुना तीन। ए डी का मान हम लोगों को फाइंड आउट करना है ए से बी तक, ये ए बी सी है ना, ये अपने पास डी पॉइंट है, जैसे डायग्राम में वैसे मैं बना देता हूं, और ये अपने पास बी पॉइंट है। तो यहां से हम लोग लिखेंगे बी डी स्क्वायर बराबर A B into B C. तो ए बी का मान तो निकालना है और बी सी का मान इसमें दिया हुआ है छः, तो यहां से ए बी बराबर आ गया अपने पास, छः से कट गया छः बार, छः गुना तीन अट्ठारह, तो ए बी का मान एटीन आ गया। ये 18 है, इधर वाला 6 है, तो टोटल जो हो गया अपने पास वो हो गया 24। तो बड़े वाले की जो रेडियस बची यहां से यहां तक वो बची अपने पास 12। टोटल 24 हो गया तो बड़े वाले की रेडियस 12 है, तो इसका सेमी सर्कल है, तो एरिया का फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस अपॉन डिवाइड कर देंगे हम लोग 2 से। इसका जो अपने पास क्षेत्रफल होगा दूसरा इस सेमी सर्कल माइनस करना इन दोनों का एरिया, टोटल के एरिया में से इन दो सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर दोगे तो शेडेड पार्ट का एरिया आ जाएगा अठारह, ये यहाँ से यहाँ तक एटीन है तो रेडियस आ जाएगी यहाँ से यहाँ तक नौ, तो into eighty one by two minus कर देंगे हम लोग, यहाँ से माइनस करोगे आप लोग, ये अपने पास तीन है तो अगले इस सेमी सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ अपॉन टू, अपॉन टू क्यों? अपॉन टू इसलिए क्योंकि हमें यहाँ से पता है, अपॉन टू हम लोग इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमें पता है कि ये सेमी सर्कल है और सेमी सर्कल को आप लोग यहाँ से सोल्व कर लोगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा। इसको सोल्व करना है, सोल्व मैं आप लोगों के लिए कर देता हूँ। ये एक सौ चौवालीस, एटी वन और नाइन ऐड होंगे क्योंकि दोनों माइनस के हैं, नब्बे माइनस करोगे तो fifty four pi upon two बचेगा और सोल्व करोगे तो ट्वेंटी सेवन पाई ये अपने पास आंसर आ जाएगा। और तरीका क्या हो सकता है? पहला, कुछ लोग इसमें सिमिलरिटी लगाते हैं, दूसरा तरीका कुछ लोग इसमें ये लगाते हैं, ये आप लोगों को याद होना चाहिए। तीसरा तरीका और क्या, ये सारे कॉन्सेप्ट अगर और आप अगर बेसिक से पढ़ोगे तो मैं आपको 100% गारंटी दे रहा हूं कि ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में खुद ही चलना शुरू होंगी जब अगर आप ये चीज़ों को बेसिक पढ़ लोगे। अगर बेसिक स्ट्रॉन्ग नहीं हुए तो आप लोगों के दिमाग में एक ही तरीका आएगा, दूसरा कोई पॉइंट नहीं आएगा। कैसे कर सकते हो, देखो मैं फिर समझाता हूं। इसका ये जो अपने पास मेन काम है, इसमें ए बी कैसे निकालें, मेन काम ए बी निकालना ही है। इस प्रकार से अपने पास क्वेश्चन है, यहां से यहां तक ये सेमी सर्कल है, इसमें एक ये दे दिया ए बी, ये दे दिया सी, अपने को सेमी सर्कल, और यहां से एक पॉइंट दे दिया बी डी, जिसकी लेंथ हमारे पास दी हुई है, बी सी की लेंथ छः दी हुई है और इस शेडेड पार्ट का एरिया पूछा है। तो शेडेड पार्ट का एरिया निकालने का तरीका आसान होता है, यहाँ पर ये सीधा सीधा ही है। अगर अपने पास कंप्लीट के एरिया में से दो सेमी सर्कल का एरिया अगर माइनस कर लें तो शेडेड पार्ट का एरिया आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, आप एक छोटा सा काम करो कि यहाँ पर कंप्लीट सर्कल बना दो, ये चीज़ें सारी कंप्लीट सर्किल बना दो और इसको आगे की तरफ बढ़ा दो। तो ध्यान रखना ये सिक्स रूट थ्री अगर है तो नीचे की तरफ भी सिक्स रूट थ्री होगा और ये अपने पास छः। दो, अगर किसी भी सर्कल में दो कॉर्ड्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट अगर करें तो ए बी और सी डी अगर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें तो P A into P B बराबर होता है P C into P D के। याद रखना आप लोग। क्यों होता है ये सारी चीजें मैंने जब बेसिक से आपको मैं बता रहा हूं क्यों है कैसे है, ये सारी चीजें मैंने उसमें समझाई हैं। अभी एक बार याद कर लो, तो याद कर लिया तो इसको आप लोग एक्स मान लोगे तो सिक्स इंटू एक्स बराबर six root three into six root three, छः से कट गया छः बार और ये आ गया एटीन। एक्स की वैल्यू एटीन आने के बाद इसकी रेडियस यहाँ से यहाँ तक हो जाएगी नौ, इसकी रेडियस हो जाएगी तीन और बड़े वाले की जो रेडियस है वो यहाँ से यहाँ तक मान लो, बड़े वाले की जो रेडियस है यहाँ से यहाँ तक वो अपने पास आ जाएगी बारह। तो बड़े वाले के सेमी सर्कल के एरिया में से इन दो सेमी सर्कल का एरिया वो थोड़ी देर पहले मैंने सोल्व आपके लिए किया ही है, वहां से सोल्व कर लेना, अपना आंसर आ जाएगा। तो अब आप लोग जहां पर भी बैठे हैं, मैंने कहा कि जैसे पढ़ने का तरीका जो ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो एडवांस मैथ्स है उसका पढ़ने का तरीका ही ये होता है। आप लोग इसको रटने की कोशिश मत करना, जैसे आया आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये सिक्स रूट थ्री और सिक्स रूट थ्री बराबर कैसे हुआ। अगर नहीं आया आपके दिमाग में क्वेश्चन तो आपके दिमाग में बनना चाहिए। अगर आपको एसएससी में बारह, अगर मेंस में ग्यारह क्वेश्चन आए और ग्यारह के ग्यारह करने हैं या बारह आए और बारह के बारह करने हैं तो ये ऐसे क्वेश्चंस आपके दिमाग में बनने चाहिए। अगर ये क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं तो ये मान लेना आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्वेश्चंस कर पाओगे या तो छः ग्यारह में से या सात। तो इसको कोशिश कैसे आया देखिए, मैं आपको समझाऊंगा कि जब भी हम लोग यहाँ से सेंटर से अगर इस पर परपेंडिकुलर डालें तो ये हमेशा मिड पॉइंट पर मिलता है। क्यों मिलता है वो थ्योरी में डिटेल से जब मैं पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। तो यहाँ से परपेंडिकुलर डाला तो ये मिड पॉइंट हुआ। परपेंडिकुलर क्यों आया? क्योंकि रेडियस हुआ, ये टेंजेंट है और ये अपने पास रेडियस है, रेडियस व टेंजेंट के बीच बना कोण नब्बे डिग्री। तो ये सारी चीज़ें मैं आज थोड़ा सा फास्ट ले रहा हूँ, पढ़ाते टाइम हम लोग थोड़ा सा स्लो चलेंगे। हो सकता है आपको ऐसा लगे कि सर यूट्यूब पे थोड़ा स्लो चल रहे हैं, कोई बात नहीं, क्योंकि एक्स्ट्रा बातें मैं कभी नहीं करता पढ़ाई के अलावा। क्लास में सिर्फ बातें होंगी, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की। तो आप लोग इस यूट्यूब चैनल के साथ बने रह सकते हैं और बाकी चीज़ें हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next lesson, thank you.